नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका DesiVimarsh के आज के इस पॉडकास्ट में। आप सभी का दिल से धन्यवाद जो आप लगातार हमारा साथ देते हैं और हमारे कंटेंट को देखते सुनते हैं। आज हम बात करेंगे एक ऐसे ऑपरेशन की जिसने खबरों के मुताबिक पाकिस्तान की एयरफोर्स को LOC के पास पंगु कर दिया है, Operation Sindoor. इस पॉडकास्ट में हम समझेंगे कि भारत की S-400 वायु रक्षा प्रणाली ने कैसे कथित तौर पर 200 किलोमीटर तक का No Fly Zone स्थापित कर दिया और कैसे रिपोर्ट्स के अनुसार 314 किलोमीटर की दूरी पर पाकिस्तान के एक महत्वपूर्ण AWS सिस्टम को मार गिराकर एक नया विश्व रिकॉर्ड बनाया गया। हम इस पूरे विषय को आसान और सरल भाषा में आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे ताकि आप तक जानकारी साफ और समझने योग्य रूप में पहुंचे। शुरुआत करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल DesiVimarsh को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कीजिए और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि अगला पॉडकास्ट आप मिस ना करें। इस पॉडकास्ट में दी गई जानकारी सरकारी वेबसाइट्स, प्रतिष्ठित समाचार पत्रों, समाचार चैनलों और विश्वसनीय सोशल मीडिया स्रोतों पर आधारित है। हमारा उद्देश्य केवल सूचनात्मक और विश्लेषणात्मक जानकारी देना है। किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना हमारा मकसद बिल्कुल नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये जो Operation Sindoor की बात सामने आई है और इसमें S-400 का इस्तेमाल, सबसे पहले इसी पे आते हैं। ये जो दावा है कि पाकिस्तानी AWACS विमान को 314 किलोमीटर की दूरी पर मार गिराया गया, ये दूरी तो अपने आप में मतलब बहुत ज़्यादा लगती है, है ना?
हाँ बिल्कुल, 314 किलोमीटर्स। ये अगर सच है तो ये सतह से हवा में मार करने वाली किसी भी मिसाइल सिस्टम, मतलब सैम सिस्टम के लिए अब तक की सबसे लंबी दूरी की मार होगी।
सबसे लंबी मतलब रिकॉर्ड?
जी हाँ, विश्व रिकॉर्ड। खबरों में ये भी आया है कि इसके लिए 48 N63 मिसाइल का इस्तेमाल हुआ। ये S-400 की सबसे ताकतवर, सबसे लंबी दूरी की मिसाइलों में से एक है और इसको खास तौर पे डिजाइन ही किया गया है बड़े लक्ष्यों के लिए, जैसे AWACS विमान या बड़े बॉम्बर विमान होते ना, उनके लिए।
अच्छा।
इससे पहले जो रिकॉर्ड माना जाता था वो करीब 150 किलोमीटर का था। वो भी शायद रूस के ही S-300 सिस्टम ने यूक्रेन में बनाया था, ऐसा कहा जाता है। तो अगर ये 314 किलोमीटर वाली बात सही है तो ये तो उस रिकॉर्ड से दोगुने से भी ज्यादा है। बहुत बड़ी बात है ये।
कमाल है। और ये AWACS विमान ये इतना खास क्यों होता है? मतलब इसके मार गिराए जाने से पाकिस्तानी वायुसेना पर क्या असर बताया जा रहा है?
देखिए, AWACS का मतलब है airborne warning and control system. ये विमान किसी भी वायुसेना के लिए समझिए आसमान में आंखें जैसे होते हैं।
आसमान में आंखें।
हाँ, ये बहुत ऊपर उड़ते हुए सैकड़ों किलोमीटर दूर तक दुश्मन के विमान, ड्रोन, यहाँ तक कि आने वाली मिसाइलों का भी पता लगा सकते हैं। सिर्फ पता ही नहीं लगाते बल्कि अपने लड़ाकू विमानों को गाइड भी करते हैं, उन्हें बताते हैं कि दुश्मन कहाँ है, कैसे हमला करना है। एक तरह से पूरे हवाई युद्ध क्षेत्र का कमांड सेंटर होते हैं ये हवा में।
ओ, मतलब बहुत ही महत्वपूर्ण।
बिल्कुल। तो रिपोर्ट्स के मुताबिक पाकिस्तान का ये जो स्वीडिश निर्मित साब Erieye 2000 AWACS विमान था, इसके नष्ट होने से उनकी हवाई निगरानी और कमांड कंट्रोल क्षमता को अब बहुत गंभीर झटका लगा है। कुछ विश्लेषण तो ये भी कह रहे हैं कि इस एक घटना से पाकिस्तानी वायुसेना की LOC के पास जो निगरानी करने की क्षमता थी, वो काफी हद तक पंगु हो गई है, मतलब सिवियरली क्रिपल्ड।
पंगु, ये तो बहुत बड़ा शब्द है।
हाँ, क्योंकि ऐसे विमान कम संख्या में होते हैं और बहुत महंगे होते हैं। इनका नुकसान आसानी से पूरा नहीं किया जा सकता। उनकी पूरी हवाई रणनीति पर असर पड़ता है इससे।
समझ गया। और इसी घटना के बाद ये 200 किलोमीटर के No Fly Zone वाली बात सामने आई, तो इसका मतलब क्या वो असल में जमीन पर?
हाँ, दावा यही किया जा रहा है। मतलब ये कोई घोषित No Fly Zone नहीं है, लेकिन S-400 ने जिस तरह से अपनी क्षमता दिखाई, वो भी इतनी लंबी दूरी पर, तो माना यह जा रहा है कि अब पाकिस्तानी वायुसेना LOC के 200 किलोमीटर अंदर तक अपने फाइटर जेट्स या दूसरे ज़रूरी हवाई जहाज उड़ाने से बहुत हिचकिचाएगी।
क्यों? मतलब डर के नारे?
बिल्कुल। उन्हें ये खतरा रहेगा कि भारत का S-400 सिस्टम उन्हें ट्रैक कर रहा है और कभी भी निशाना बना सकता है। 200 किलोमीटर एक बहुत बड़ा दायरा है। तो व्यावहारिक रूप से इसका मतलब ये हुआ कि उस पूरे इलाके में भारत को एक तरह की, आप कह सकते हैं, हवाई बढ़त या एयर सुपीरियोरिटी मिल गई है, क्योंकि दुश्मन उस हवाई क्षेत्र का इस्तेमाल करने से डरेगा।
ये तो बहुत दिलचस्प है, खासकर तब जब हम याद करते हैं कि कुछ समय पहले, खासकर रूस यूक्रेन युद्ध के दौरान, पश्चिमी मीडिया में S-400 की काबिलियत पर काफी सवाल उठाए गए थे।
हाँ, बिल्कुल।
कहा जा रहा था कि ये उतना प्रभावी नहीं है जितना रूस दावा करता है। तो ये जो कथित घटना है, इसका उन सब बातों पर क्या असर पड़ता है?
सही कहा आपने। यहीं पर यह बात और भी मतलब पेचीदा हो जाती है। ये जो कथित घटना है, ये उन पश्चिमी विश्लेषणों को सीधे सीधे चुनौती देती है। पहले कुछ पश्चिमी एक्सपर्ट्स ने यूक्रेन युद्ध के उदाहरण देते हुए S-400 के रडार सिस्टम की सीमाओं पर सवाल उठाए थे, या ये कहा था कि अगर बहुत ज्यादा इलेक्ट्रॉनिक जैमिंग हो तो शायद ये उतना कारगर न रहे।
हम्म।
लेकिन 314 किलोमीटर दूर एक AWACS जैसे लक्ष्य को मार गिराना, वो भी एक ऐसा लक्ष्य जो खुद बहुत शक्तिशाली रडार और इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम से लैस होता है, ये दावा उन सभी आलोचनाओं को एक तरह से कमजोर करता है। ये दिखाता है कि ये सिस्टम कम से कम भारत के हाथों में और भारतीय परिस्थितियों में कितना सक्षम हो सकता है।
तो मतलब ये एक तरह से भारत के लिए S-400 की क्षमता का प्रदर्शन भी हो गया दुनिया के सामने।
ये है, हाँ हाँ, ऐसा कहा जा सकता है। ये उन नैरेटिव्स का खंडन करता है जो इसे कम आंक रहे थे।
हम्म।
ये दिखाता है कि ये सिर्फ एक रक्षात्मक हथियार नहीं, बल्कि एक आक्रामक क्षमता भी रखता है जो दुश्मन की हवाई ताकत को दूर से ही बेअसर कर सकता है।
लेकिन फिर सवाल उठता है कि क्या ये काफी हैं? मतलब भविष्य की चुनौतियों को देखते हुए क्या स्रोत सामग्री में आगे के लिए कुछ सुझाव दिए गए हैं?
हाँ, ये भी एक महत्वपूर्ण पहलू है।
रिपोर्ट्स में जो एक्सपर्ट्स की राय बताई गई है, उनका कहना है कि भारत को सिर्फ इसी पर मतलब आत्मसंतुष्ट नहीं होना चाहिए।
अच्छा।
और क्या ज़रूरतें बताई गई हैं?
सुझाव ये दिया गया है कि भविष्य में चुनौतियां बढ़ सकती हैं, खासकर अगर दो मोर्चों पर एक साथ खतरा हो, मतलब पाकिस्तान और चीन दोनों तरफ।
वो
तो ऐसी स्थिति के लिए भारत को अपनी वायु रक्षा को और भी ज्यादा मजबूत करने की जरूरत हो सकती है। इसके लिए शायद और S four hundred units की तैनाती या खरीद पर विचार करना होगा।
और S four hundred units, हाँ। और यहाँ तक कि कुछ रिपोर्ट्स में रूस द्वारा कथित तौर पर प्रस्तावित S five hundred जैसी अगली पीढ़ी की और भी ज्यादा उन्नत प्रणाली के अधिग्रहण पर भी विचार करने का सुझाव दिया गया है।
S five hundred, ये तो और भी एडवांस्ड होगा।
जी हाँ, माना जाता है कि S five hundred anti ballistic missile क्षमताओं के साथ साथ हाइपरसोनिक लक्ष्यों को भी भेदने में सक्षम होगा। हालांकि इसकी वास्तविक क्षमताएं अभी पूरी तरह से सार्वजनिक नहीं हैं। और इसके साथ साथ एक और बात ध्यान देने वाली है कि पाकिस्तान भी चुप नहीं बैठा है।
क्या?
रिपोर्ट्स के मुताबिक वो भी अपनी वायु रक्षा को मजबूत करने में लगा हुआ है। कहा जा रहा है कि वो Turkey से कुछ सिस्टम खरीद रहा है और साथ ही चीन से एच क्यू नाइनटीन जैसी एडवांस्ड air defence system हासिल करने की कोशिश में है। एच क्यू नाइनटीन को चीन का अपना थैड जैसा सिस्टम माना जाता है।
ओहो, तो मतलब ये एक तरह की हथियारों की दौड़ चल रही है इस क्षेत्र में।
बिल्कुल, ये स्पष्ट रूप से दिखाता है कि इस क्षेत्र में तकनीकी श्रेष्ठता हासिल करने की होड़ लगातार जारी है। हर पक्ष अपनी क्षमताओं को बढ़ाने और दूसरे पक्ष की बढ़त को कम करने की कोशिश कर रहा है।
तो अगर हम इस पूरी चर्चा को समेटें तो निचोड़ क्या निकलता है? ऐसा लग रहा है कि S four hundred की तैनाती और फिर ये कथित Operation Sindoor, इसने LOC के पास शक्ति संतुलन को काफी हद तक बदल दिया है।
हाँ, अगर ये रिपोर्टें सटीक हैं तो इसका असर तो बहुत बड़ा है। इसने न केवल एक असाधारण कथित विश्व रिकॉर्ड बनाने का दावा किया है, बल्कि S four hundred system की क्षमताओं पर जो पश्चिमी संदेह थे उनको भी चुनौती दी है।
और पाकिस्तान की हवाई क्षमता पर भी सीधा असर डाला है।
बिल्कुल, उस 200 किलोमीटर के कथित No Fly Zone का बनना और AWACS का नुकसान, ये पाकिस्तान के लिए रणनीतिक रूप से बहुत महत्वपूर्ण है। तो अंत में ये पूरा प्रकरण न केवल इस क्षेत्र की जटिल सुरक्षा स्थिति को उजागर करता है, बल्कि ये भी दिखाता है कि कैसे टेक्नोलॉजी और सैन्य क्षमता लगातार विकसित हो रही हैं और संतुलन को प्रभावित कर रही हैं।
हम्म हाँ, ये एक बहुत महत्वपूर्ण सवाल भी खड़ा करता है जिस पर हमें सोचना चाहिए। इस तरह की जो उन्नत लंबी दूरी की रक्षा प्रणालियां हैं, इनका प्रसार दक्षिण एशिया में लंबे समय के लिए रणनीतिक स्थिरता को कैसे प्रभावित करेगा?
क्या ये एक निवारक के रूप में काम करेंगी, मतलब युद्ध को रोकेंगी?
या फिर अनजाने में तनाव को और बढ़ाएंगी, क्योंकि हर पक्ष दूसरे से आगे निकलने की कोशिश करेगा? ये एक बड़ा सवाल है। सही कहा, इस पर वाकई सोचने की जरूरत है। तो दोस्तों, ये था आज का पॉडकास्ट जिसमें हमने जाना कि रिपोर्ट्स के अनुसार S four hundred प्रणाली ने कैसे LOC के पास भारत की वायु शक्ति को एक नया आयाम दिया और Operation Sindoor के क्या मायने हो सकते हैं।
DesiVimarsh के इस एपिसोड को देखने और सुनने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। अगर आपको ये जानकारी उपयोगी लगी हो तो कृपया इसे लाइक करें, शेयर करें और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगर आप चाहते हैं कि भारत और दुनिया के करंट अफेयर्स को आसान भाषा में समझें तो हमारे पिछले पॉडकास्ट भी जरूर देखें। बहुत कुछ है जानने को। और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर नया एपिसोड सबसे पहले आप तक पहुंचे। मिलते हैं अगले पॉडकास्ट में, जहां हम फिर लाएंगे एक नया विषय, एक नई सोच और आपके लिए जरूरी जानकारी। नमस्कार।